हेलो, आज हम बात करेंगे G6PD test की। G6PD क्या होता है, इस टेस्ट का क्या मतलब है, इस सब के विषय में थोड़ी बेसिक जानकारी मैं आपको दूंगी। G6PD क्या है? G6PD एक enzyme है जो कि हमारे आरबीसीज में पाया जाता है। यह enzyme जो टॉक्सिक मेटाबोलाइट्स हैं वो हमारे आरबीसीज को तोड़ ना दें, उसके अगेंस्ट आरबीसीज को प्रोटेक्ट करता है। इसके अलावा इन्फेक्शंस और ड्रग्स के इफेक्ट से भी यह enzyme आरबीसीज को बचाता है। यह टेस्ट करने के लिए डॉक्टर आपसे क्यों कह सकते हैं? यदि पेशेंट को बिना कारण के बार-बार जॉन्डिस और hemolysis हो रहा हो तो यह टेस्ट करने के लिए कहा जा सकता है। इसके अलावा यदि पेशेंट को पहले कभी वायरल इन्फेक्शन, कोई ड्रग लेने के बाद या किसी इन्फेक्शन के बाद hemolysis हुआ हो तो भी यह टेस्ट करने के लिए कहा जा सकता है। यह टेस्ट कैसे किया जाता है? इस टेस्ट के लिए एक ब्लड सैंपल की आवश्यकता होती है जो कि आमतौर पे पेशेंट के बाजू से लिया जाता है। क्या यह टेस्ट करने से पहले कोई खास इंस्ट्रक्शन दिया जाता है? यदि पेशेंट का hemolysis हो रहा हो तो यह टेस्ट तब तक नहीं किया जाता जब तक उसका अटैक रिजॉल्व ना हो जाए। इसके अलावा यदि पेशेंट ने हाल ही में ब्लड लिया हो तब भी यह टेस्ट नहीं किया जाता। G6PD test कितनी किस्म का होता है? G6PD test दो किस्म का होता है, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव। क्वालिटेटिव टेस्ट पहले किया जाता है जिससे केवल इतना पता लगता है कि पेशेंट को deficiency है या नहीं। उसके बाद क्वांटिटेटिव टेस्ट किया जाता है जिससे हम यह जान सकते हैं कि उसको enzyme की कितनी कमी है। इस टेस्ट के साथ और कौन-कौन से टेस्ट किए जा सकते हैं? आमतौर पे इस टेस्ट के साथ hemolysis के बाकी टेस्ट भी किए जाते हैं, जैसे bilirubin, urine examination, retic count etcetera भी किए जाते हैं। G6PD deficiency के पेशेंट में hemolysis के क्या कारण हो सकते हैं? G6PD deficiency के पेशेंट में hemolysis के बहुत से कारण हो सकते हैं, जैसे इन्फेक्शन, स्ट्रेस या कुछ खाने जैसे कि फावा बीन्स खाने से hemolysis हो सकता है। इसके अलावा ड्रग्स जैसे प्राइमाक्विन, नाइट्रोफ्यूरेंटाइन और एंटीपायरेटिक्स खाने से भी hemolysis हो सकता है।